हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल gktrack में। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए देखना काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2018। तो दोस्तों हम राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2018 की तो बात करेंगे ही, साथ ही साथ 2017 के भी राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार देखेंगे, क्योंकि जितने भी एग्जाम हो रहे हैं अब 2017 का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और 2018 का दोनों पूछ लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों इसलिए आज हम इस वीडियो में 2018 का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और 2017 का दोनों साथ साथ देखेंगे। दोस्तों वीडियो को बिना स्किप के अंत तक पूरा जरूर देखते रहिए, और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में जो बेल आइकन है उसे जरूर दबा दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप उसे देख सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के बारे में बता दूँ कि इसकी जो स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की स्थापना की गई थी, और यह प्रत्येक वर्ष भारत में चलचित्र के क्षेत्र में दिया जाता है, यानी कि जो हमारी राष्ट्रीय फिल्म होती है उनके सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए उसमें सभी प्रकार के योगदान जितने भी होते हैं उनमें सभी के क्षेत्र में दिया जाता है। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर देखते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि 2018 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की। तो 2018 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार बेस्ट एक्टर किसे दिया गया था, यानी कि बेस्ट अभिनेता का किसे दिया गया था। तो दोस्तों बेस्ट अभिनेता की बात करें तो रिद्धि सेन को दिया गया था। और ये कौन सी फिल्म में इन्होंने रोल किया था, नगर कीर्तन मूवी थी, इनमें इन्होंने रोल किया था और इन्हें दिया गया था। तो आप इसे याद रखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है बेस्ट एक्टर का, तो रिद्धि सेन को दिया गया था। तो दोस्तों यहाँ पर हम आगे देखते हैं बेस्ट एक्ट्रेस का, यानी कि बेस्ट महिला एक्ट्रेस एक्ट्रेस का किसे दिया गया था, तो श्रीदेवी को दिया गया। आप सभी को पता होगा श्रीदेवी की मृत्यु हो चुकी है, तो इनकी जो मूवी आई थी मोम, उस फिल्म के लिए इन्हें राष्ट्रीय फिल्म फिल्म पुरस्कार 2018 दिया गया है। तो दोस्तों ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बेस्ट एक्टर और बेस्ट महिला एक्ट्रेस, तो आप इसे याद रखिए। तो चलिए आगे देखते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो विलेज रॉक स्टार्स फिल्म को दिया गया है। और ये कौन सी भाषा में मूवी आई थी, असमिया भाषा में ये मूवी आई थी विलेज रॉक स्टार्स, तो इस फिल्म को दिया गया है। तो और मैं आपको बता दूं, ये जो यहाँ से क्वेश्चन है बेस्ट फिल्म का अवार्ड 2018 किसे दिया गया है, तो ये क्वेश्चन जो रेलवे का भी हाल ही में एग्जाम चल रहे हैं रेलवे ग्रुप डी के, उसमें कई बार पूछा गया है, तो आप इसे याद रखिए। बेस्ट फिल्म 2018 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार विलेज रॉक स्टार्स, कौन सी भाषा की थी, असमिया भाषा की थी ये मूवी, तो आप इसे याद रखिए। तो चलिए आगे देखते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड किसे दिया गया था, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस, तो किसे दिया गया था, दिव्या दत्ता को दिया गया था। और कौन सी मूवी में इन्होंने रोल किया था, इरादा मूवी में इन्होंने रोल किया था दिव्या दत्ता ने, तो आप इसे भी याद रखिए, बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड दिव्या दत्ता को दिया गया था। तो चलिए हम आगे देखते हैं।
तो दोस्तों अगर हम बात करें बेस्ट डायरेक्टर यानी कि बेस्ट निर्देशक का अवार्ड किसे दिया गया है, तो जय राज को दिया गया है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड। तो दोस्तों आप इसे ज़रूर याद रखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि 2018 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट निर्देशक का अवार्ड किसे दिया गया है, तो जय राज को दिया गया है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम आगे देखते हैं। अगर दोस्तों अगर हम बात करें बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, बेस्ट हिंदी फिल्म, यहाँ पर देखिए बेस्ट हिंदी फिल्म है और मैंने आपको पहले एक क्वेश्चन बताया है सर्वश्रेष्ठ यानी कि बेस्ट फिल्म का किसे दिया गया है, विलेज रॉक स्टार्स को दिया गया है, जो कि असमिया असमिया भाषा की मूवी थी। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि बेस्ट हिंदी फिल्म का, तो आपको याद रखना है बेस्ट हिंदी फिल्म का न्यूटन मूवी को दिया गया है। आपसे पूछा जा सकता है कि बेस्ट हिंदी फिल्म के लिए किसे दिया गया है, तो न्यूटन को दिया गया है, ना कि विलेज रॉक स्टार को। अगर आपसे पूछा जाए कि 2018 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो आपको लगाना है विलेज रॉक स्टार्स। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो आपको लगाना है न्यूटन। तो ये आप ध्यान रखिएगा। चलिए हम आगे देखते हैं। अगर हम बात करें ते, बेस्ट तेलुगु फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो गाजी मूवी को दिया गया है बेस्ट तेलुगु फिल्म का अवार्ड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर बात करें बेस्ट तमिल फिल्म, तो दोस्तों बेस्ट तमिल फिल्म के लिए किसे दिया गया है, टू लेट मूवी को दिया गया है बेस्ट तमिल फिल्म का अवार्ड। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपको जितने भी मैं आपको अलग अलग भाषाओं की मूवी के अवार्ड बता रहा हूं, ये भी आपको याद होने चाहिए, क्योंकि ये जो स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं वहाँ पर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो बेस्ट तमिल का किसे दिया गया है, टू लेट मूवी को दिया गया है। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। अगर हम बात करें बेस्ट बंगाली फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो म्यू रक्सी को दिया गया है। तो आप इसे याद रखिए। हम आगे देखते हैं। Best Kannada film, best Kannada film कौन सी थी, तो हैबत रामा रामक्का बेस्ट कन्नड़ फिल्म थी। तो इस मूवी को दिया गया है बेस्ट कन्नड़ फिल्म का अवार्ड। तो चलिए हम आगे देखते हैं। बेस्ट मलयालम फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो ठोंडी मुथलम द्रैकिसियम जो ये मूवी है इसे दिया गया है बेस्ट मलयालम फिल्म का अवार्ड। तो हम आगे देखते हैं। अगर बात करें बेस्ट उड़िया फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो हेलो आरसी को दिया गया है बेस्ट उड़िया फिल्म का। तो आप इसे भी याद रखिएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जो अगला है बेस्ट मराठी फिल्म, दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो रेलवे एएलपी के अभी पीछे हाल ही में एग्जाम हुए हैं और जो रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है, तो इसमें ये जो क्वेश्चन है 3 से 4 बार पूछा जा चुका है। बेस्ट मराठी फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो कच्चा लींबू जो यहाँ पर ये मूवी है कच्चा लींबू, इस फिल्म को दिया गया है। तो आप इसे ज़रूर याद रखिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ये क्वेश्चन पूछ पीछे कई बार पूछा जा चुका है, तो आप इसे ज़रूर याद रखिए। और अगर दोस्तों हम बात करें बेस्ट असम फिल्म किसे दिया गया है, तो ईसू जो मूवी है ईसू, इस फिल्म को दिया गया है बेस्ट असम फिल्म का अवार्ड। तो चलिए हम आगे देखते हैं।
अगर हम बात करें बेस्ट एक्शन डायरेक्शन अवार्ड किसे दिया गया है, तो अब्बास अली मोगुल को दिया गया है और इनकी जो मूवी थी बाहुबली टू थी, आप सभी को पता होगा। और दोस्तों अगर बात करें बेस्ट पॉपुलर फिल्म का अवार्ड किस मूवी को दिया गया है, तो बाहुबली टू को ही बेस्ट पॉपुलर फिल्म का अवार्ड दिया गया है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे भी याद रखिएगा। तो चलिए हम आगे देखते हैं। अगर दोस्तों हम बात करें बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है, तो ए आर रहमान को दिया गया है 2018 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार। तो आप इसे याद रखिए, बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड ए आर रहमान को दिया गया है। तो चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं 2017 की। ये 2018 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार थे, अब हम 2017 के देख लेते हैं, क्योंकि जो current affairs के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं पीछे से भी 2017-16 के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो इसलिए 2017 के भी हम राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार देख लेते हैं। तो चलिए हम देखते हैं अब 2017 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार। तो दोस्तों 2017 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार अगर हम बात करें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, तो जो कासब मूवी आई थी इस फिल्म को 2017 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया है। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। और दोस्तों अगर हम आगे बात करें कि सर्वश्रेष्ठ हिंदी फीचर फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है, जैसे मैंने आपको 2018 में बताया था, दो मूवी थी, एक तो सर्वश्रेष्ठ थी और एक सर्व यानी कि हिंदी फिल्म थी। हिंदी फिल्म में किसे दिया गया मैं आपको 2018 में बता चुका हूँ। और ऐसे ही 2017 का भी है सर्वश्रेष्ठ फिल्म कासब, और सर्वश्रेष्ठ हिंदी फीचर फिल्म कौन सी थी, तो निर्जा थी। तो आप इसे याद रखिएगा। तो चलिए हम आगे देखते हैं। अगर दोस्तों अगर हम बात करें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार 2017 में किसे दिया गया था, तो अक्षय कुमार को दिया गया था रुस्तम मूवी के लिए। तो आप इसे याद रखिए। आगे देखते हैं हम सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, तो सुरभि लक्ष्मी को दिया गया था 2017 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार। तो आप इसे भी याद रखिएगा। तो चलिए दोस्तों अगर हम आगे बात करें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की, सहायक अभिनेता की तो मनोज जोशी को दिया गया है 2017 में। और अगर हम आगे देखें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री, तो जायरा वसीम को सहायक अभिनेत्री का दिया गया है और सहायक अभिनेता का दिया गया है मनोज जोशी को। तो आप इन दोनों को भी याद रखिएगा, क्योंकि सहायक अभिनेत्री अभिनेता भी पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए हम आगे देखते हैं अब सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, यानी दोस्तों जो सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है 2017 में किसे दिया गया है, तो राजेश मापुस्कर को दिया गया है। और इनकी जो मूवी थी वेंटिलेटर इनकी मूवी थी। तो आप इसे याद रखिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक यानी कि डायरेक्टर का 2017 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसे दिया गया है, राजेश मापुस्कर को दिया गया है। तो दोस्तों ये थे 2017 और 2018 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार। अगर आपका एग्जाम होता है और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं 2017 या 18 से, तो मेरा ये मानना है कि यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं बच पाएगा, यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अच्छे तरीके से देख लें और आप इसे लिख भी सकते हैं, अपनी अपनी जो कॉपी में इसे अच्छे तरीके से लिख लीजिए और अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन एक ज़रूर पूछा जाता है। दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, कि जो राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार है उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना दिया है। मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।